बाज़ार में, रेस्टोरेंट में और आप ठेले पे street food दही बड़ा तो आपने बहुत खाए होंगे, पर क्या आपने घर पर कभी बनाकर ट्राई किए हैं? तो ये रेसिपी एकदम घर पर जल्दी बनने वाला और लाजवाब एकदम टेस्ट में। तो आज हम बनाते हैं दही बड़ा घर पे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने 100 ग्राम उड़द दाल और 100 ग्राम मूंग दाल ले लिया है। अब इसको अच्छी तरह से धो के और इसको तीन से चार घंटा तक हम लोग भिगो के रख देंगे थोड़ा सा फूलने के लिए। तो दही बड़ा बनाना बहुत ही आसानी है और झटपट बनकर तैयार होता है और ज़्यादा आपको कुछ सामान चाहिए नहीं, घर पर जो है उसी से आप बना सकते हैं। तो तीन चार घंटा भिगोने के बाद देखिए ये थोड़ा सा फूल गया है। अब इसको हम लोग मिक्सी जार में लेकर और इसका एक पेस्ट बना लेंगे और पतला पेस्ट बनाएंगे, ज़्यादा हमको दरदरा नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ पे मिला देता हूँ इसको मिक्सी जार में और फिर यहाँ पे मैंने तीन चम्मच पानी ऐड किया हूँ। तो ज़्यादा यहाँ पे पानी ना ऐड करें, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। तो तीन चम्मच पानी ऐड करने के बाद इसको हम लोग ढक्कन लगा के और इसको पेस्ट बना लेंगे। पतला पेस्ट बनाएंगे, ज़्यादा दरदरा भी नहीं चाहिए, मीडियम में। तो देखिए आपको ऐसे ही पेस्ट बनाना है। तो मैं थोड़ा सा इसको हाथों के मदद से मसल कर दिखाता हूँ। देखिए एकदम थिन पेस्ट पेस्ट बना है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है। अब इसको हम लोग कोई भी एक बॉल में लेके और इसको बहुत फेंटना पड़ेगा। कम से कम आपको 10 से 15 मिनट इसको फेंटना पड़ेगा और जितने ही फेंटेंगे ये उतने ही अच्छी तरह से फूलेगा और पूरा फूलेगा। देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल गया है और एकदम फूले फूले लग रहा है। तो इसको हम लोग टेस्ट करने के लिए पानी में डाल देंगे। तो ये ऊपर अगर आ गया तो मतलब अच्छे से हमारे बैटर बनकर तैयार है और फूल गए हैं। तो देखिए पानी के ऊपर आ गया है और फिर इसमें हम लोग मिलाएंगे दो हरा मिर्चा कटा हुआ बारीक और फिर इसमें आधा इंच अदरक बारीक कटा हुआ चॉप्ड जिंजर डाल देंगे इसमें और स्वाद अनुसार इसमें हम लोग नमक डाल देंगे। नमक डाल के इसको हम लोग फेंट लेंगे ताकि ये अदरक और मिर्चा जो था नमक ये अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। तो देखिए कितनी फूल गया है एकदम। तो अब कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे और इसको हम लोग पकौड़े के शेप में डालेंगे छोटे-छोटे, और ज़्यादा ये बड़ा ना दे शेप, नहीं तो देखने में अच्छा नहीं लगेगा और खाने में स्वादिष्ट नहीं होता है। तो देखिए ऐसे ही आपको छोटे-छोटे शेप में पकौड़े जैसा इसमें तल लेना है तेल में। और तो फ्लेम को हम मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे, ये हाई पे नहीं रखेंगे, नहीं तो जल जाएगा और टेस्ट नहीं आएगा जब ये जल जाएगा तो। तो ऐसे ही हम एक एक करके इसमें जितना डाल सके डाल देंगे और शेप आप राउंड में दे, देखने में सुंदर होगा। तो देखिए ऐसे ही आपको पकाना है। तो आपको दही बड़ा कैसा खाने में अच्छा लगता है हमें कमेंट करके बताएं, और अगर आप कभी घर पे बनाए हैं तो भी कमेंट करके बताएं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनकर तैयार होगा हमारे दही बड़ा।
तो यहाँ पे मैंने पहला बैच का बना लिया है बड़ा। अब इसको हम लोग थोड़ा ठंडा करने के लिए रख देते हैं, तब तक जो बाकी का बड़े हैं वो भी हम लोग इसी तरह से बना लेंगे। और बड़े बहुत जल्दी बनकर तैयार होते हैं, एकदम जल्दी हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे सारा बड़ा बना लिया है। अब आगे का प्रोसेस हम लोग पानी यहाँ पे गर्म ले लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा हींग डाला है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार। अब फिर इसमें हम लोग डायरेक्टली मिला देंगे जो बड़े बना के रखे थे। ये थोड़ा सा गर्म पानी है ताकि अच्छी तरह से हमारे बड़े फूल जाए। तो इसको हम लोग ढक के पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छी तरह से फूल जाए। तब हम लोग दही ले लेते हैं। दही मैंने यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम लिया है और इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। यहाँ पे चीनी डाला है मैंने एक चम्मच। चीनी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि ये पूरा एकदम पतला हो जाए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए। देखिए ऐसे ही एकदम थिकनेस रखना है। तो तो दही बड़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा भुना जीरा हुआ पाउडर लिया है और टोमेटो सॉस लिया है। फिर यहाँ पे नमकीन ले लेंगे मिक्सचर, आप चाहे तो सेवई भी ले सकते हैं, सेब ले सकते हैं। और यहाँ पे अढ़ाई सौ ग्राम जो दही फेंट के रखा था वो ले लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है पुदीना और हरा धनिया का चटनी। तो फिर हम लोग चलिए इसका आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट जैसा हो गया है और देखिए एकदम अच्छी तरह से फूल गया है, कितने बड़े बड़े फूले हैं। फिर हम लोग बड़ा को अच्छी तरह से मसल के इसका सारा पानी जो है वो निकाल देंगे। तो ऐसे ही हमने सारा पानी इसका निकाल दिया है। तो अगर बड़ा आप खाना चाहते हैं तो घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं और ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए, आपको लगभग आधा घंटा होगा तो आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सारा और फिर इस पर हम लोग दही डाल देंगे। तो दही अपना अनुसार से डालें, अगर ज़्यादा दही खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा दही डाल सकते हैं, इसको पूरा डुबोने तक दही डाल सकते हैं। फिर इस पर हम लोग धनिया का जो चटनी बना के रखा था ये डाल देंगे। अगर तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसमें मिर्चा डाल के भी आप आराम से पेस्ट करके और धनिया की चटनी में डाल के बना सकते हैं। फिर इस पर मैंने टमाटो सॉस दे दिया है ऊपर से, गार्निश थोड़ा कर दिया है। तो मैं यहाँ पे टोमेटो सॉस थोड़ा कम डाला हूँ, आप मीठा के अनुसार से टोमेटो सॉस डाल सकते हैं। फिर इस पर हम लोग जो भुना हुआ जीरा का पाउडर था वो स्प्रिंकल कर देंगे। तो आपको ये रेसिपी हमारा कैसा लगा दही बड़ा का, आप हमें कमेंट करके बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।